नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Mains Education में। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे बाल अपराध, बाल अपराध का अर्थ, परिभाषा एवं विशेषताएँ। फ्रेंड्स, ये सभी TET EXAMS के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का हमारा महत्वपूर्ण टॉपिक। सबसे पहले बाल अपराध का अर्थ एवं परिभाषाएँ। बाल अपराध किसे कहते हैं, बाल अपराध का क्या अर्थ है और क्या परिभाषाएँ हैं, ये इस वीडियो में हम जानेंगे। तो बाल अपराध का अर्थ समाज की निरंतरता को भंग करके अव्यवस्था उत्पन्न कर देना, अन्य लोगों को हानि पहुंचाना, असामाजिक कार्य करना, सरकार के कानूनों के विरोध में कार्य करना आदि क्रियाएँ जब एक 18 वर्ष से कम उम्र के बालक या बालिका के द्वारा की जाती है तो उसे बाल अपराध या किशोर अपराध कहते हैं। फ्रेंड्स, बाल अपराध या किशोर अपराध किसे कहते हैं तो आप उसमें बताएँगे समाज की निरंतरता को भंग करके अव्यवस्था उत्पन्न कर देना, अन्य लोगों को हानि पहुंचाना, असामाजिक कार्य करना, सरकार के कानूनों के विरोध में कार्य करना आदि क्रियाएँ जब एक 18 वर्ष से, आपको ध्यान रखना है, जब 18 वर्ष से कम उम्र के बालक, 18 वर्ष से कम उम्र के बालक या बालिका के द्वारा की जाती है तो उसे बाल अपराध या किशोर अपराध कहा जाता है। बाल अपराध या किशोर अपराधी की उम्र क्या है तो उसमें बता सकते हैं आप 18 वर्ष से कम उम्र। इसके बाद में बाल अपराध की परिभाषा। बाल अपराध की क्या परिभाषा है ये हम जानेंगे। बाल अपराध को किसी कानून के उल्लंघन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। किसके रूप में परिभाषित किया जा सकता है? किसी कानून के उल्लंघन के रूप में, जो किसी वयस्क द्वारा किए जाने पर अपराध होता है। बाल अपराध को किसी कानून के उल्लंघन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो किसी वयस्क द्वारा किए जाने पर अपराध होता है। ये परिभाषा स्किनर महोदय ने दी है। बाल अपराध की ये महत्वपूर्ण परिभाषा है जो स्किनर महोदय ने दी है। बाल अपराध को किसी कानून के उल्लंघन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो किसी वयस्क द्वारा किए जाने पर अपराध होता है। इसके बाद में बाल अपराध की एक और परिभाषा, जब कोई बालक, कोई बालक जिसका व्यवहार सामान्य सामाजिक व्यवहार से इतना भिन्न हो जाए कि उसे समाज विरोधी कहा जा सके, वो बाल अपराधी है। ये परिभाषा गुड के अनुसार है। कोई भी बालक जिसका व्यवहार सामान्य सामाजिक व्यवहार से इतना भिन्न हो जाए कि उसे समाज विरोधी कहा जा सके, उसे बाल अपराधी कहा गया है।
इसके बाद में आता है बाल अपराधी की विशेषताएं। बाल अपराधी की विशेषताएं कार्ल उस्मियर एवं गुडविन ने बाल अपराधी की निम्नलिखित विशेषताएं बतलाई है। कार्ल उस्मियर और गुड के अनुसार ये बाल अपराधी की विशेषताएं हैं। अब इसमें हम सीखेंगे कि बाल अपराधी की विशेषताएं क्या-क्या है। सबसे पहली विशेषता है स्वस्थ शरीर। इसके बाद में अगली विशेषता है जिद्दी। जो बाल अपराधी होता है वो जिद्दी भी होते हैं, स्वस्थ शरीर होता है। इसके बाद में संवेगात्मक असंतुलन, मतलब उनके जो संवेग है उनमें असंतुलन पाया जाता है। उसके बाद में काम के प्रति लगाव, सामाजिक सम्मान के लिए उत्सुक, सामाजिक सम्मान पाने के लिए जो बाल अपराधी होते हैं वो उत्सुक होते हैं। अगली विशेषता है क्रोधी। बाल अपराधी का जो स्वभाव है वो क्रोधी स्वभाव होता है और अस्थिरता उनके मन में होती है। इसके बाद में अगली विशेषता है विरोध करने वाला। अगली विशेषता क्या है? विरोध करने वाला। जो बाल अपराधी होते हैं वो विरोध करने वाले भी होते हैं। इसके बाद में लास्ट विशेषता है संदेह और समाज विरोधी कार्य करना। ऐसे कार्य करते हैं जिसका समाज विरोध करता है। ये सभी बाल अपराधी की विशेषताएं हैं। फ्रेंड्स, एक बार और नज़र डालते हैं बाल अपराधी की विशेषताओं पर। स्वस्थ शरीर, जिद्दी, संवेगात्मक असंतुलन, काम के प्रति लगाव, सामाजिक सम्मान के लिए उत्सुक, क्रोधी, विरोध करने वाला और संदेह और समाज विरोधी कार्य करना। फ्रेंड्स, ये बाल अपराधी की विशेषताएं हैं। इसके अलावा बाल अपराध ऐसे व्यक्ति हम उसे मान सकते हैं जिसकी उम्र 18 वर्ष से कम है, वो बाल अपराधी की श्रेणी में आता है। ये महत्वपूर्ण तथ्य आपको ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, यदि वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल का नाम है Mains Education और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाली अपडेट आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।